द्रौपदी का असली नाम कृष्णा था। वो अग्नि से प्रकट हुई थी और श्री कृष्ण के जैसे ही सांवले रंग की थी, इसलिए कृष्णा नाम रखा गया था। द्रुपद नरेश की बेटी होने से द्रौपदी और पांचाल राज्य की राजकुमारी होने के चलते पांचाली के नाम से भी जानी जाती है। तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में जिसका नाम है अनसुलझे रहस्य। और आज इसी कड़ी में हम जानेंगे द्रौपदी के कुछ अनजाने फैक्ट जो आपकी सोच बदल देंगे। आइए शुरू करते हैं। पांचों पांडव असल में पांच पूर्व इंद्र थे, जिनके द्वारा यमराज, वायु और अश्विनी कुमारों के प्रति पाप बन गया था, जिसके चलते उन्हें धरती पर उनके जरिए जन्म लेना पड़ा। और द्रौपदी असल में इंद्राणी का अवतार थी। इसके पूर्व जन्म में उसकी शादी नहीं हो रही थी तो शिव की तपस्या की थी। शिव के प्रकट होने पर उसने आतुर भाव से पांच बार मुझे पति चाहिए कहा था। हालांकि कृष्णा को अर्जुन ने स्वयंवर में जीता था, लेकिन बड़े भाई यानी कि युधिष्ठिर के रहते अर्जुन विवाह नहीं कर सकता था। साथ ही कुंती ने भी भिक्षा को आपस में बांट लो कह दिया था। ऐसे में व्यास जी की सम्मति से ही उनका विवाह हुआ था। शास्त्रों के अनुसार अगर किसी औरत को पांच मर्द भोग ले तो वो वैश्या ही माने योग्य है, लेकिन अगर वो पति सभी भाई है तो विशेष परिस्थितियों में उनकी शादी हो सकती है। अपने स्वयंवर और राजसूय यज्ञ के अलावा द्रौपदी को किसी पक्षी ने भी नहीं देखा था। वो अलग बात है कि जुए में उसके अपमान के बाद वनवास के दौरान उसे सभी नागरिकों तक ने देख लिया था। दुशासन जयद्रथ वनवास में एक राक्षस द्वारा और अज्ञातवास में कीचक के द्वारा द्रौपदी के बलात्कार का प्रयास हुआ था। धृतराष्ट्र से वरदान पाकर द्रौपदी ने ही पांडवों को दासता से मुक्त करवाया था। युधिष्ठिर ने द्रौपदी को जुए में दाव पर नहीं लगाया था। असल में वो पहले खुद को हार गए थे तो वो ऐसा नहीं कर सकते थे। उन्होंने अपने स्वामी दुर्योधन की आज्ञा के पालन के रूप में द्रौपदी को दाव पे लगाया भर था। द्रौपदी ने दुशासन के खून से अपने बाल नहीं धोए थे। द्रौपदी अपनी सभी सौतनों का भी सम्मान करती थी और उनकी भी पति के समान पूजा करती थी। ये सब तथ्य mahabharat से लिए गए हैं। इन्हें जानकर हमारे हिसाब से हर कोई द्रौपदी सरीखी ही पत्नी पाना चाहेगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य ही बताएं। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। और भी ऐसे अनोखे तथ्यों के बारे में जानने के लिए हमसे जुड़े रहिए सिर्फ और सिर्फ अनसुलझे रहस्य में।